जय भवानी, जय सिवालार, जय बिर्शा, आपल्या सरवाना, माजान अबश्कार, हम भी देश बनाने के लिए, देश वास्यों का जिवन बदलने के लिए, एक मिशल ने करके निकले हुए लोग है, 21,000 करोड रुपिये, देश के करोडों किसानों के खाते में पहुँच गए, और यही तो मोदी की गारंटी है, जै भवानी, जै सिवालार, जै बिर्शा, आपल्या सरवाना, माजान अबश्कार, महराष्ट के राजपाल, स्रिमान रमेश बैश जी, मुक्य मंत्री, स्रिमान एकनाज चिन्दे जी, मुक्य मंत्री, देवेंदर फड़ंविच जी, अजीत पवार जी, मंच पर विराजमान, अन्य सभी वरिष्ट महानुभाव, आज इस कारकम में, देश के भी अन्य भागों से, बहुत बड़ी मात्रा में, हमारे किसान भाई बेन जुड़े हैं, मैं उनका भी यहां से स्वागत करता हूँ, भाई और बहनों, अच्छत्रपति सिवाजी महाराज की, इस पावन भूमी को, त्रध्धा पुर्वग बंदन करता हूँ, महाराज्च की संतान, और देश की शान, दॉक्तर बाबा साब आमबेड करको भी मैं नमन करता हूँ, जबत्वार, वाशिम, तांडेर, मार गोर बंजारा भाई, पिया, नायक, डाव, कारभारी तमनुन, आजोडन, राम रमी, आजियों, मैं दस साल पहले, चाय पर चर्चा करने, यवत्मार आया था, आपने बहुत आशिरवाद दिया, और देश की जनता ने, एंडिये को, इन सो पार पहुँचा दिया, फिर मैं 2019 में, फरवरी के महिने में ही यवत्मार आया था, तब भी आपने हम पर खुब प्रेम बरताया, देश ने भी तब, एंडिये को, तिन सो पचास पार करा दिया, और आज जब, तोहजार चोबिस के चुनाव से पहले, मैं विकास के उत्सों में शामिल होने आया हूँ, तब पुरे देश में, एक ही आवाज गुन्ज रही है, अब की बार, अब की बार, अब की बार, मैं हाँ, अपने सामने देख रहा हूँ, इतनी बड़ी तादाद में, माताएं बहने हमें आश्रवाद देने आई है, इससे बड़ा जिवन का सववाग ये क्या हो सकता है, गाउं गाउं से, मैं इन माताओं बैनों को, विशेश रुप से पढ़ाम करता हूँ, जिस प्रकार, यवत माल, वाशिम, चंद्रपूर, सहीर, पूरे विदर्व का असीम आश्रवाद मिल रहा है, उसने तै कर दिया है, NDA सरकार, 405, साथियों, हम चत्रपती सिवाजी महराज को, आदर्श मानने वाले लोग हैं, उनके साथन को 350 वर्ष हो चुके है, उनका जब राज्जा विशेख हुआ, सब कुझ मिल गया, तो वे भी आराम से सत्ता का भोग कर सकते थे, लेकिन उन्होंने सत्ता को नहीं, बलकि राष्ट की चेतना, राष्ट की सकती को सर्वोच्च रखा, और जब तक रहे, तब तक इसके लिए ही काम किया, हम भी देश बनाने के लिए, देश वाच्चों का जिवन बदलने के लिए, एक मिशल ने करके, निकले हुए लोग है, इसलिए बिते दस वर्ष में, जो कुछ किया, वो आने वाले पचीश वर्ष की नीव है, मैंने भारत के कौने कौने को दिख्षित बनाने का संकल्प लिया, इस संकल्प की सिद्धी के लिए, जरीर का कंखाण, जीवन का ख्षाँच्षाण, आप सब की सेवा में सबर्पीत है, और भारत को विश्षित बनाने के लिए, चार सबसे बड़ी प्रात्विकता है, गरीब, किसान, नवजवान और नारी शक्ती, ये चारो ससक्त हो गए, तो हर समाज, हर वर्क, देश का हर परिवार ससक्त हो जाएगा। साथियों, आज यहां यवत माल में, इनी गरीब, किसान, नवजवान और नारी शक्ती, इन चारो को ससक्त करने वाला काम हुआ है। आज यहां महाराष्ण के विकास से जुड़े, अजारो करोड रुपे का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है। अज किसानों को सिंचाई की सुविदाएं मिल रही हैं, गरीबों को पक्के घर मिल रहे हैं, गाउं की मेरी बेहनों को आर्थिक मदद मिल रही हैं, और नव जवानों का पविश्य बनाने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है। पीदर्प और मनाटावार की रेल कनेक्टिविटी बहतर बनाने वाले रेल प्रोजेक्ट्स और नई ट्रेने आज शुरू हुई है। इन सब के लिए मैं आपको बहुत बहुत बदाई देता हूँ। साथियों, आप याद कीजिए, यह जो इंडी गठबंदन है, इसकी जब केंदर में सरकार थी, तब क्या स्थिती थी? तब तो कर्शी मंत्री भी यहीं यह माराज लगे थे। उस समय दिली से विदर्व के किसानों के नाम पर पैकेज गोशिद होता था, और उसे बीच में ही लूट लिया जाता था। गाउं, गरीब किसान, आदिवासी को कुछ नहीं मिलता था। आज देखिए, मैंने एक बटन दबाया और देखते ही देखते, पी एम किसान सन्मान निजी के 21,000 करोड रुपिये, तो टांकडा नहीं है। 21,000 करोड रुपिये देख के करोडों किसानों के खाते में पहुच गए। और यही तो मोदी की गारंटी है। कॉंग्रेस की सरकार थी, तम दिल्ली से एक रुपिया निकलता था, पंदरा पैसा पहुचता था। अगर कॉंग्रेस की सरकार होती, तो आज जो आपको 21,000 करोड रुपिये मिले हैं, उस में से 18,000 करोड रुपिये पीच में ही लूट लिये जाते। लेकिन अब भाजपा सरकार में, गरीब का पूरा पैसा, गरीब को मिल रहा है। मोदी की गारंटी है, हार लाबारती को पुरा हाग, पाई पाई बेंक खाते में। साथियों, महरास्ट्र के किसानों के पास तो डबल इंजिन की डबल गारंटी है। अभी महरास्ट्र के किसानों को लावग से 3,800 करोड रुपे ट्रांसपर हुए है। यानि महरास्ट्र के किसानों को पी-एम किसान सम्मान निजिके 12,000 हर वर्ष मिल रहे हैं। साथियों पी-एम किसान सम्मान निजिके तहट अभी तक देश के 11 करोड किसानों के खाते में तीन लाग करोड रुपे से अधिक जमा हो चुके हैं। इससे महरास्ट्र के किसानों को 30,000 करोड और यवत माल के किसानों को 900 करोड रुपे मिले हैं। आप कल्पना कीजिए ये पैसा छोटे किसानों के कितने काम आ रहा है। दिन पहले ही हमारी सरकार ने गन्ने के लापकारी मुल्य में रिकॉर्ड बरोत्री की हैं। अब गन्ने का लापकारी मुल्य तीन सो चालिस रुपिये प्रती क्विंटल हो गया है। इसे महरास्ट के करोडों, गन्ना किसानों और खेत मद्दूरों को लाप होगा। उद दिन पहले ही हमारे गावों में अनाज के गोदाम बनाने की दुनिया की सबसे बड़ी योजना आरंब होई है। ये गोदाम भी हमारे किसानों की सहकारी समीतियां, हमारे सहकारी संगठन बनाएंगे, वेही इनको नियंत्रित करेंगे। इससे छोटे किसानों को विशेश लाप होगा। उन्हें मजबूरी में कम कीमत पर अपनी उपज नहीं बेचनी पड़ेगी। साथियों, विशित भारत के लिए गाव की अर्थववस्ता का ससक्त होना बहुत जरूरी है। इसलिए पीटे दस वर्स अबे हमारा नियंतर प्रयास रहा है कि गाव में रहने वाले हर परिवार की परिशानियों को दूर करें। उन्हें आर्थिक संबल दें। पानी का महत्वक क्या होता है कि वीदर्ब से बेतर बला कौन जान सकता है। पीने का पानी हो या फिर सिंचाई का पानी। 2014 से पहले देश के गाव में हाहा कार था लेकिन इंडी गडबंदन की तब की सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं थी। आप जड़ा सोचिए आजाजी के बाद से लेकर 2014 तर देश के गाव में सो में से लगबग 15 परिवार ही ऐसे थे जिनके घर पाईप से पानी आता था। सो में से पंदरा गर और इन में से अधिकतर गरीब दलीट पिछड़े और आदिवासी थे इनको ये लाप नहीं मिलता था। कि हमारी माताओं बेहनों के लिए बहुत बड़ा संकट था। इस सिची से माताओं बेहनों को बाहर निकालने के लिए ही लाल किले से दो दिने हर गर जल की गारंटी दी थी। चार-पांच साल के बीतर ही आज हर सो में से पचचतर ग्रामिन परिवारों तक पाईप से पानी पहुँच चुका है। महरास्ट में भी जहां पचास लाग से कम परिवारों के पास ही नल से जल था। आज लगबग सबा करोण नल कनेक्शन है। सभी देश कहता है मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी। साथ क्यों वोदी ने एक और गारंटी देश के किसानों को दी थी। कॉंग्रेस की सरकारों ने दसकों से देश की करीब सो बड़ी सिंचाई परियोजनाओं को लटका कर रखा था। इन में से साथ से जादा पूरी हो चुकी है और बाकी पर भी पूरी होने वाली है। लटकी हुई इन सिचाई परियोजनाओं में सबसे जादा महरास्त की 26 परियोजनाए थी। महरास्त के पीदर्फ के हर किसान परिवार को ये जानने का हक है कि किसके पाप की सजा आपकी पीडियों को भुगतनी पड़ी है। इन 26 लटकी हुई परियोजनाओं में से 12 पूरी हो चुकी है और बाकियों पर भी तेजी से काम चल रहा है। ये बाजपा की सरकार है जिसने निलवांडे बांद परियोजनाओं को पचास वर्स बाद पूरा करके दिखाया। कृष्णा कोईना लिप्ट सिंचाई परियोजना और टेमभू लिप्ट सिंचाई परियोजना भी तसकों बाद पूरी हुई है। कौसी खुर्द परियोजना का चांदातर काम भी हमारी सरकार ने ही पूरा किया। आज भी यहाँ विदर्प और बनाडरावड़ा के लिए पी एम कृसी सिंचाई और बली राजा संजिवनी योजना के तहर एक्यावन पोजेस का लुकारपण हुआ है। इनसे असी हजार हेक्टर से जादा फूमी को सिंचाई की सुविदा मिलेगी। साथियों, ओधी ने गाउं की बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारेंटी भी दिये। अभी तक देश की एक करोड बहने लगपती दीदी बन चुकी है। इस वर्ष के बजेट में हमने गोश्रा की है कि तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाना है। अब इस संकल्प की सिद्जी के लिए मैं जुटा हूँ, आज स्वयम सहायता समों में बैनों बेटियों की संख्या दस करोर को पार कर गई है, इन बैनों को बैंकों से आठ लाग करोर रुपिय दिये गए हैं, चालीस अजार करोर रुपिय का विसेज फ़ंड केंदर सरकार ने दिया है, महराश्ट्र में भी बचत समों से जुड़ी बैनों को इसका बहुत लाब हुआ है, आज इन समों को आठ सो करोड पे से जादा की मदद दी गई है, यह वतमार जिले में पहनों को अनेक इरख्षा भी दिये गए हैं, पैसिन्दे जी, देवेंदर जी और अजित दादा सहीत महराश्ट्र की पूरी सरकार का इस काम के लिए विशेश रुप से अभिनंदन करता हैं, और साथियों, अब बहने इरख्षा तो चला ही रही हैं, अब तो ड्रोन भी चलाएगी, नमो ड्रोन दीदी योजरा के तहट, बेहनों के समू को ड्रोन पाइलट की ट्रेनिंग दी जा रही हैं, फिर सरकार इन बेहनों को ड्रोन देगी, जो खेती के काम में आएगा, साथियों, आज यहाँ पंडिज दिन्दाल उपायत है, जी के प्रतिमाग आपके लोकारपण हुआ है, पंडिज जी अंतोज है के प्रेना पुरूश है, उनका पूरा जीवन गरीबों के लिए समर्पित रहा है, हम सभी पंडिज जी के विचार से प्रेना लेते हैं, बीते दस वर्थ, गरीबों के लिए समर्पित रहे हैं, पहली बार मुप्त रासन की गारंटी मिली है, पहली बार मुप्त इलाज की सुविदा मिली है, आज भी हम मारास्त के एक करोर परिवारों को अवश्मान कार देने का अभ्यान शुरू हुआ है, पहली बार करोरों गरीबों के लिए शांदार पक्के घर बने हैं, आज वबी सी परिवारों के घरों के निर्वार के लिए बिश्यत योजना शुरू हुई है, इस योजना के तहट दस लाग वबी सी परिवारों के लिए पक्के घर बनेंगे, साथियों जिनको कभी किसी ने नहीं पुछा, उनको मोधी ने पुछा है, उनको पूजा है, विश्व कर्मा साथियों के लिए, बलूतेजार समुधायों के कारुगरों के लिए, कभी कोई बड़ी योजना नहीं बड़ी, मोधी ने पहली बार, 13,000 करोड रुपे की, पी-एम विश्व कर्मा योजना शुरू की है, कॉंग्रेस के समय में, आदिवासी समाज को हमेशा, सबसे पीछे रखा गया, उन्हें सुविदा नहीं दी, लेकिन मोधी ने, जन जातिय समाज में भी, सबसे पीछडी जन जातियों तक की जिन्ता की है, पहली बार उनके विकास के लिए, 23,000 करोड रुपे की, पी-एम जन मन योजना शुरू हो चुकी है, और माडिया जैसे अनेक जन जातिय समुदायों को बहतर जीवन देगी, गरीब, किसान, नवजवान, और नारी शक्ति को ससक्त करने का, ये अभियान और तेज होने वाला है, आने वाले पांच वर्थ, इससे भी अधीक तेज विकास के होंगे, आने वाले पांच वर्ष, विदेव के हर परिवार के जीवन को पहतर बनाने वाले होंगे, एक बार फिर, किसान परिवारों को, आप सभी को, अनेक अनेक बधाई, मेरे साथ बोलिये भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बाद बाद धन्वार